पोल बाम और आप यह देख सकते हैं सुल्तान गंज हम लोग आप कुछी देर में पहुँचने वाले हैं और आप लोगों को मा गंगा का दर्सन भी करवाएंगे सुल्तान गंज जो भारत का सबसे पवीत रस्थान माना जाता है यहां से कावार यात्रा प्रारम होती है स्रावनी मेला 2022 में आपका स्वागत है और आप देख सकते हैं चार तरप किस तरह से बेवस्ता की गई है बहुत ही खुबसूरत और भक्ति महीं लग रहा है अभी क्या सीन है क्या दिरिस्य है एक-एक दिरिस्य बहुत ही किंती दिरिस्य है इस दिरिस्य को जरूर केमरे में केप्चर कर लिया जाए काफी भक्ति महीं लग रहा है आप देख सकते हैं और यह जो द्रिश्टी है आप यह जो द्रिश्टी देख रहे हैं यह साच्छा मा गंगा का द्रिश्टी है जो सुल्तान गंज में इस्तित है और यहीं से सभी कामरिया जल उठा करके बाबा मंदिर देवगर के लिए परस्थान करते हैं मैं मा गंगा के उस तट पे महजुद हूँ जिसी लोग और यह पूरा दुनिया सुल्तान गंज के नाम से जानती है और मैं मा गंगा का साच्छा दर्सन आप लोगों को करवा रहा हूँ और आप देख सकते हैं कि किस तरह से कामरिया यहां से जल उठा कर बाबा मंदिर देव गंगे जैसिप सुंबू लिखना ना भूले दोस्तों मैं आज आप लोगों को कुछ बात बताने वाला हूँ आप लोगों को पता होगा कि सुल्तान गंज से सबसे पहला कामर यात्रा भगवान सरी राम चंदर जी ने किया था एवं परसू राम भगवान ने भी किया था और सरवन कुमार ने भी किया था तो उसके बाद से ही यहां पर कामर यात्रा प्रारम हुई है सुल्तान गंज से देवगर तक के लिए और देवगर में बारत जोतिर लिंग में से एक जो बाबा बैजनात धाम के नाम से जाना जाता है जहां पर कामर या सुल्तान गंज से जल उठाकर बाबा बैजनात धा में जलावी सेख करते हैं तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर आप लोगों कि यह वीडियो पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को सेर करें और कॉमेंट बॉक्स में हर हर गंगे जैसी संभू लिखना ना भूले तेन्यवाद झालाओ्क ए तो कि आक यह ए, हन्ठा को कि लिए जालाओी सेख कि असलाओल कि को देख वालाओभाव है तो MRI लीडिवाद़ है